बच्चों, मैं सफी सर आप सबका स्वागत करता हूं आपके चैनल Aafiya chemistry point में। आप सभी को नमस्ते। आज का वीडियो जो है स्पेशल Class-10th Bihar बोर्ड के विद्यार्थियों के लिए है, क्योंकि आज आप लोग को क्या करने वाले हैं, Class-10th Science Question-Bank 2018 के, ठीक है, 10 ऐसे very very important objective questions क्या किए हैं, सेलेक्ट किए हैं, यानी सजेस्ट किए हैं। वही क्वेश्चन सेलेक्ट यानी सजेस्ट किए हैं जो आपके बिहार बोर्ड 2024 के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो इन दसों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का आंसर जो है आप लोग को पूरी ईमानदारी के साथ कंप्लीट कर लेना है, क्योंकि ये सारा क्वेश्चन जो है Question-Bank 2018 का है और Question-Bank 2018 का 10 ऐसे very very important objective question select यानी सजेस्ट किए हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए इंपॉर्टेंट है। जितने भी Class-10th के विद्यार्थी हैं उन सारे विद्यार्थियों से मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है बाबू, इन दसों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर जो है पूरी ईमानदारी के साथ कंप्लीट करना है। चलिए पहला क्वेश्चन, कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहलाता है? चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है। ए में है अवतल लेंस, ठीक है, बी में आपका है उत्तल लेंस, सी में आपका है अवतल एवं उत्तल लेंस और डी में है इनमें से कोई नहीं। आप सबको मालूम होना चाहिए कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहलाता है, तो अवतल लेंस। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है, याद रखना। क्वेश्चन देख लीजिए, आंसर को क्या करना है आपको हर हाल में याद रखना है। आंसर याद रहेगा तो कोई दिक्कत आप लोग को नहीं होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 2, पुतली के साइज को कौन नियंत्रित करता है? ठीक है, चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है, ठीक है, इन चारों में से याद रखना आंसर, हम डायरेक्ट आप लोग का आंसर बता देते हैं, परितारिका हो जाएगा। बी आंसर जो है इनका सही हो जाएगा। पुतली के साइज को कौन नियंत्रित करता है, परितारिका। और ये सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है Question-Bank 2018 का है और Question-Bank 2018 का वही क्वेश्चन आप लोग को बतला रहे हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 3, विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक है, सबको मालूम है, इसका राइट आंसर वोल्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वोल्ट। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चार ऑप्शन देख लीजिए आपके सामने है, ए में वोल्ट है, बी में ओम है और सी में वोल्ट प्रति कूलाम है, डी में एम्पियर है। तो राइट आंसर वोल्ट होगा, याद रखना है आंसर को, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 देख लीजिए, लघु पतन शॉर्ट सर्किट के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान, पहला ऑप्शन में है बहुत कम हो जाता है ए में, बी में है परिवर्तित नहीं होता है, सी में है बहुत अधिक बढ़ जाता है, डी में निरंतर परिवर्तित रहता है। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, बहुत अधिक बढ़ जाता है, याद रखना है। लघु पतन शॉर्ट सर्किट के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान बहुत अधिक बढ़ जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 5, चिपको आंदोलन का मुख्य उद्देश्य संरक्षित करना था, तो वृक्षों को, ये बिल्कुल सही जवाब है, याद रखना है। चार ऑप्शन आपका इस प्रकार से दिया हुआ है, ए में मिट्टी को, बी में वृक्षों को, सी में जल को, डी में बिजली को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, वृक्षों को हो जाएगा, ठीक है। और ऐसे भी आज की वीडियो में आप लोग को क्या कर रहे हैं, Class-10th Science Question-Bank 2018 के 10 ऐसे very very important objective question क्या कर रहे हैं, वो भी आंसर के साथ आप लोग को बतला रहे हैं। और ये सारा क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन देखने से आप लोग को पता चल रहा है कि नहीं ये सारा क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 6, एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम, तो आप सबको मालूम है एथेनोइक अम्ल, इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ए राइट आंसर हो जाएगा, याद रखना एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम एथेनोइक अम्ल। क्वेश्चन नंबर 7, अष्टक सिद्धांत को किसने स्थापित किया? तो न्यूलैंड्स, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है बाबू, क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अष्टक सिद्धांत को किसने स्थापित किया? तो न्यूलैंड्स। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 आपका है, अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, ठीक है, यीस्ट में, ये आपका राइट आंसर है बी, ठीक है, अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है यीस्ट में, इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 आपका क्या है, चलिए 9 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 9 आपका क्या है, आपके सामने है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान कहाँ होता है? रंध्र में होता है, यानी इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, आज के वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बुझा हुआ चूना है, ठीक है, सूत्र है तो सी ए एच पे हॉल 2, ठीक है, ये राइट आंसर हो जाएगा बी। चलिए 10 ही क्वेश्चन आज के वीडियो में आप लोग को बतलाना था, लेकिन 4 क्वेश्चन और एक्स्ट्रा आप लोग को बता देते हैं, याद रखना है। यहां से आपको 4 क्वेश्चन जो है एक्स्ट्रा आप लोग को बतला रहे हैं, ठीक है, यानी 15 क्वेश्चन आप लोग को बतलाएंगे। वीडियो में 10 ही क्वेश्चन आप लोग को बतलाना था, फिर भी 4 क्वेश्चन आप लोग को एक्स्ट्रा बतला देते हैं और वही क्वेश्चन आप लोग को बतला रहे हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जितने भी बिहार बोर्ड के विद्यार्थी हैं, उन सारे विद्यार्थियों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है मेरा कि इन दसों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर पूरी ईमानदारी के साथ कंप्लीट कर लेना। चलिए 4 क्वेश्चन आप लोग को एक्स्ट्रा बतला रहे हैं। ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में से कौन है? तो ऑक्जेलिक अम्ल टमाटर हो जाएगा राइट आंसर बी, ठीक है। चलिए स्त्रियों में लिंग गुण सूत्र युग में होता है तो एक्स है कि ये इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, याद रखना है ये सारे क्वेश्चन का आंसर। पुष्प का कौन सा भाग परागकण बनाता है? पुंकेसर, ये भी राइट आंसर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन, आधुनिक आवर्त सारणी में कितने ऊर्ध्व स्तंभ होते हैं? 18, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। भारत में उत्पादित प्रत्यावर्ती विद्युत धारा की आवृत्ति है तो इसका राइट आंसर 50 हर्ट्ज हो जाएगा, ठीक है, 50 एच जेड। तो आज की वीडियो में आप लोग को जो है कुल यानी टोटल 10 बतलाना था, यानी 15 आप लोग को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, वो भी आंसर के साथ आप लोग को बतलाया है। और ये सारा क्वेश्चन जो है 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जितने भी बिहार बोर्ड के विद्यार्थी हैं, ठीक है, उन सारे विद्यार्थियों से रिक्वेस्ट है कि इन 15 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर कर लेना है कंप्लीट। ये सारा क्वेश्चन Question-Bank 2018 का है। चलिए आज के वीडियो आप लोग को कैसा लगा, वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। जो हमारे चैनल पे नए हो उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।